जय हिंद और जोहार झारखंड फ्रेंड्स, आज झारखंड सीजीएल PAPER-3 का POLITICAL SCIENCE का हम MCQ लगाएंगे। तो चलिए देखते हैं आप कितना आंसर लगा पाते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा का गठन कब हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा जुलाई 1946 में। नेक्स्ट है कि संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई? तो 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। नेक्स्ट है कि संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। नेक्स्ट है, संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया? तो वो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। संविधान सभा के प्रारूप समिति का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। नेक्स्ट है कि भारतीय संविधान सभा के संविधान को कब अंगीकृत किया गया? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को। नेक्स्ट है कि वर्तमान में भारतीय संविधान के अनुसूचियों की संख्या कितनी है? तो अभी जो है 12 है, 7 का हो जाएगा सी। नेक्स्ट है कि भारतीय संविधान पूर्ण रूप से कब लागू हुआ था? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही पूर्ण रूप से लागू हो गया था। नेक्स्ट है कि संविधान की कुंजी किसे कहा जाता है? सं-, संविधान की कुंजी जो है किसे कहा जाता है? तो ये आपका हो जाएगा संविधान की प्रस्तावना को, प्रियम्बल को कहते हैं। अब नेक्स्ट देखेंगे, शासन की संसदीय प्रणाली किस देश से ली गई है? तो पार्लियामेंट्री सिस्टम जो है किस देश से ली गई है? तो वो है ब्रिटेन। नेक्स्ट है कि भारतीय संविधान में समवर्ती सूची की प्रेरणा कहाँ से ली गई है? तो ये हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया से है समवर्ती सूची। नेक्स्ट है कि भारतीय संविधान में आपात उपबंध का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? तो जर्मनी। मौलिक अधिकार का सिद्धांत कहाँ से प्रेरित है? अमेरिका। भारतीय संविधान के अंतर्गत संघ और राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन किसकी प्रेरणा पर आधारित है? तो कनाडा। अनुच्छेद 5 से 7 तक का सब संबंध किससे है? ठीक है, तो आ-, आर्टिकल पूछ रहा है कि 5 से 7, तो 5 से 7 आपका हो जाएगा नागरिकता। नेक्स्ट है कि भारतीय संविधान किस प्रकार की नागरिकता प्रदान करता है? तो एकल नागरिकता। नेक्स्ट है कि भारतीय संविधान में किस भाग में मौलिक अधिकारों का उल्लेख किया गया है? तो भाग 3। नेक्स्ट है आर्टिकल उन्नीस, अन-, अनुच्छेद 14 से अनुच्छेद 18 किस मौलिक अधिकार से संबंधित है? तो वो है समता का अधिकार, ऑप्शन नंबर ए। अब हम देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मौलिक कर्तव्यों को किस समिति की सिफारिश पर संविधान में समाहित किया गया? तो वो है स्वर्ण सिंह समिति।
नेक्स्ट है कि मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख किस अनुच्छेद में है, यानी फंडामेंटल ड्यूटी, तो 51 ए। नेक्स्ट है कि नीति निदेशक सिद्धांतों को संविधान के किस भाग में रखा गया है? तो ये आपका हो जाएगा भाग चार। अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक संविधान में किन बातों का उल्लेख किया गया है? तो ये हो जाएगा नीति निदेशक सिद्धांतों को। नेक्स्ट है कि पंचायतों के गठन का उल्लेख किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो आर्टिकल 40 अनुच्छेद 40। राष्ट्रपति पद की अवधि कितने वर्षों तक होती है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा पांच वर्षों तक। राष्ट्रपति पद पर नियुक्ति के लिए न्यूनतम आयु सीमा क्या है? तो न्यूनतम आयु सीमा आपका 35 साल है, अधिकतम ऐसा कुछ भी नहीं है, अधिकतम जितना भी हो सकता है, लेकिन न्यूनतम आपको 35 रहना चाहिए। नेक्स्ट है, भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? तो उसकी नियुक्ति जो है राष्ट्रपति जी करते हैं। नेक्स्ट है कि राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? तो उप राष्ट्रपति, है ना। अब हम देखेंगे नेक्स्ट। नेक्स्ट है हमारा, भारत में वित्तीय आपात कितनी बार लगाया गया है? तो अभी तक जो है फाइनेंशियल इमरजेंसी एक बार भी नहीं लगा है, कभी नहीं। नेक्स्ट है कि आर्टिकल अनुच्छेद तीन सौ बावन में किस आपात उपबंध का उल्लेख है? तो ये आपका हो जाएगा राष्ट्रीय आपात। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा का आधार क्या है? तो युद्ध हो, बाह्य आक्रमण हो या सशस्त्र विद्रोह, ऑप्शन नंबर डी, ये सभी। नेक्स्ट है कि वित्तीय आपात का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है? तो अनुच्छेद आपका सात तीन सौ साठ, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, है ना, अनुच्छेद तीन सौ साठ। नेक्स्ट है, भारत में अब तक कितनी बार आपातकाल आपातकाल लागू किया गया है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा तीन बार। नेक्स्ट है, किस सभा का अध्यक्ष उसका सदस्य नहीं होता है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा राज्यसभा। नेक्स्ट है कि राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो ये हो जाएगा आपका 250। नेक्स्ट है कि राष्ट्रपति आंग्ल भारतीय समुदाय के कितने प्रतिनिधियों को लोकसभा में मनोनीत कर सकता है? अब वो जो है हट चुका है, लेकिन पहले दो करता था। नेक्स्ट है कि धन विधेयक किस सदन में प्रस्तुत किया जाता है? तो धन विधेयक जो है लोकसभा में। नेक्स्ट है कि भारतीय संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? तो राष्ट्रपति। नेक्स्ट है कि राज्यपाल का कार्यकाल कितना होता है? तो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब हम देखेंगे नेक्स्ट। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है एक मिनट, हाँ हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य कार्यपालिका की शक्ति किसमें निहित होती है? तो राज्य कार्यपालिका पूछा है, सिर्फ कार्यपालिका पूछे रहता तो बात अलग था, लेकिन यहाँ पूछा गया राज्य कार्यपालिका, तो राज्यपाल। मुख्यमंत्री को नियुक्त कौन करता है? राज्यपाल। वह विषय जो संविधान की किसी भी सूची में शामिल नहीं है उस पर कानून बनाने का अधिकार किसका है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा आपका केंद्र सरकार को। नेक्स्ट है, विधानसभा की गणपूर्ति यानी कोरम कुल संख्या का कितना है? तो एक बटा दस। नेक्स्ट है कि राज्य सरकार को कानूनी मामलों में सलाह देने के लिए अधिकृत है, तो वो हो जाएंगे महाधिवक्ता, ऑप्शन नंबर सी। अब नेक्स्ट देखेंगे, राज्य विधानसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी होगी? राज्य विधानसभा की बात हो रही है तो अधिकतम संख्या जो है इसकी हो जाएगी 500। नेक्स्ट है कि विधानसभा सदस्य निर्वाचित होने के लिए कितनी न्यूनतम आयु आवश्यक है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा 25 ईयर। नेक्स्ट है, विधान परिषद का विघटन कितने वर्षों पर होता है? तो ये आपका जो हो जाएगा कभी नहीं उसका विघटन किया जाता है। नेक्स्ट है, वर्तमान में कितने राज्यों में विधान परिषद अभी अस्तित्व में है? तो सेवन। नेक्स्ट है कि भारतीय संविधान के किस भाग में संघीय न्यायपालिका का उल्लेख है? भाग पांच। नेक्स्ट है, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा राष्ट्रपति। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में संविधान का संरक्षक किसे कहा गया है? राष्ट्रपति है ना, नहीं सर्वोच्च न्यायालय हो जाएगा ना। कह रहा है भारत में संविधान का संरक्षक, ओके तो ये कहला जाएंगे सर्वोच्च न्यायालय। नेक्स्ट है कि सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीश नियुक्त होने के लिए व्यक्ति को कम से कम कितने वर्ष मतलब हाईकोर्ट का एडवोकेट होना चाहिए? तो दस साल। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का शपथ ग्रहण कौन करवाता है? तो राज्यपाल करवाता है। नेक्स्ट है कि उच्च न्यायालय यानी हाईकोर्ट के क्षेत्राधिकार को कम या अधिक करने का अधिकार किसे है? तो ये हो जाएगा आपका संसद को है। नेक्स्ट है कि स्थानीय स्वशासन का जनक किसे कहा जाता है? तो लॉर्ड रिपन। किस राज्य में पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम लागू की गई और कब? तो ये आपका है राजस्थान, अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में। नेक्स्ट है कि पंचायती राज संस्थान की अधिकतम आय का स्रोत क्या है? तो उसका अधिकतम आय का स्रोत है सरकारी अनुदान।
संविधान चौहत्तरवां संशोधन अधिनियम किसका उल्लेख करता है? तो ये हो जाएगा नगर पालिका का। नेक्स्ट है स्थानीय स्वशासन पर किसके नियंत्रण की व्यवस्था की गई है? तो स्थानीय जनता के नियंत्रण की व्यवस्था की गई है। अब हम देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा किस संविधान संशोधन के द्वारा प्रदान किया गया था? तो ये है छत्तीसवां संविधान संशोधन। नेक्स्ट है कि किस संविधान संशोधन को लघु संविधान कहा जाता है, यानी मिनी कॉन्स्टिट्यूशन? तो बयालीसवां। नेक्स्ट है कि पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा किस संविधान संशोधन द्वारा प्रदान किया गया? तिहत्तरवां संविधान संशोधन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इक्यानवा संविधान संशोधन का संबंध किससे है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका दल बबल, दल बदल व्यवस्था से, ठीक है। और इसमें क्या क्या आता है इक्यानवा में अगर हम बात करें तो ये आपका पहली बात तो 2003 में जो है 91 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हुआ था 2003 में, और इसके तहत अगर बात करें तो दल ब, दल बदल जो व्यवस्था है उसमें संशोधन किया गया, यानी कि केवल संपूर्ण दल के विलय को मान्यता दिया गया और केंद्र और राज्य में मंत्री परिषद के सदस्य का जो संख्या है, ठीक है, वो पंद्रह प्रतिशत होगा, लोकसभा और विधानसभा के सदस्य संख्या का पंद्रह प्रतिशत होगा। ये बात भी इसी में, तो दोनों चीजें याद रखिएगा। अब नेक्स्ट देखेंगे कि लोकसभा एवं विधानसभा चुनावों में मतदाताओं की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष किस संविधान संशोधन द्वारा किया गया था? तो इकसठवां संविधान संशोधन। अब हम देखेंगे नेक्स्ट। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नगर पालिका को संवैधानिक दर्जा किस संविधान संशोधन द्वारा प्रदान किया गया था? तो चौहत्तरवां। नेक्स्ट है कि मंत्री परिषद की संख्या का निर्धारण किस संविधान संशोधन द्वारा किया गया? तो इक्यानवे, ठीक है। अब नेक्स्ट देखेंगे बानवा संविधान संशोधन द्वारा भारतीय संविधान में किन भाषाओं को शामिल किया गया? डोगरी, मैथिली, बोडो तथा संथाली। डीबीएमएस शॉर्ट फॉर्म है इसका, है ना, डोगरी, मैथिली, बोडो, संथाली। नेक्स्ट है कि किस संविधान संशोधन द्वारा 6 से 14 वर्ष तक के सभी बच्चों को निःशुल्क तथा अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया गया था? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा छियासीवां संविधान संशोधन, ठीक है, छियासीवां संविधान संशोधन। नेक्स्ट है कि पंथ निरपेक्षता, समाजवादी एवं अखंडता शब्द को किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया? तो मिनी कॉन्स्टिट्यूशन यानी बयालीसवां। नेक्स्ट है कि संविधान में सहकारी समितियां शब्द किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया? तो ये हो जाएगा 97, संतानवा संविधान संशोधन के द्वारा जो है सहकारी समितियां शब्द जोड़ा गया।
अब हम देखेंगे नेक्स्ट, भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो भारत का राष्ट्रीय खेल है हॉकी। नेक्स्ट है कि भारत के राष्ट्रगान के रचनाकार कौन हैं? तो ये हो जाएंगे रविन्द्रनाथ टैगोर जी। नेक्स्ट है कि ध्वज गीत की रचना किसने की थी? तो श्यामलाल गुप्त पार्षद। नेक्स्ट है, ये गाना है ना, आ, ये गाना है ना, हिंद देश का प्यारा झंडा ऊंचा सदा रहेगा, वही सॉन्ग है उनका। नेक्स्ट है कि वंदे मातरम बंकिम चंद्र चटर्जी के किस उपन्यास से लिया गया है? तो ये है आनंद मठ से। नेक्स्ट है कि वंदे मातरम को राष्ट्रगीत के रूप में किस तिथि को स्वीकार किया गया? तो ये हो जाएगा आपका 26 जनवरी 1950 को स्वीकार किया गया राष्ट्रीय गीत के रूप में। नेक्स्ट है, भारत का राष्ट्रीय पंचांग किस संवत पर आधारित है? तो शक संवत पर। नेक्स्ट है कि भारत का राष्ट्रीय पशु क्या है? तो राष्ट्रीय पशु है बाघ। तो इस तरीके से फ्रेंड्स हमारा जो है POLITICAL SCIENCE जो है यानी राजनीतिक विज्ञान जो है हमारा, इसका एमसीक्यू खत्म हो चुका है। तो होप सो गाइस आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो। जय हिंद, जय भारत, जोहार।